How to fix
OnePlus 3T.
Headphone jack not connected problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में headphone jack not connected problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप हेडफोन अपने मोबाइल पे प्लग कर रहे हैं और उसी के साथ आपका जो Headphone Jack है वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो दोस्तों कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है यही मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, आप दोस्तों अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, हेडफोन के जैक को दोबारा से प्लग करके देखिए। उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो दोस्तों आप एक ईयरबड लेके अपना जो हेडफोन का प्लग होते हैं उसको थोड़ा सा साफ़ करके देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कई बार कचरे वगैरह चले जाने से इस तरीके का प्रॉब्लम भी हो जाते हैं। ठीक है, तो आप साफ़ करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर उससे भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप अपने मोबाइल के सिम कार्ड को आप इजेक्ट कीजिए। इजेक्ट करने के बाद अच्छे से प्लेस करके देखिए। ठीक है, तो उसके बाद दोस्तों अगर काम कर जाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन जाना है। लेकिन दोस्तों ये सॉल्यूशन आपको क्यों करना है सिम कार्ड यहाँ पे इजेक्ट और इंसर्ट, क्योंकि दोस्तों कई बार अगर सिम मिसप्लेस होते हैं तो इस तरीके का मोबाइल मिसबिहेव करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना होगा नेक्स्ट में, आप दोस्तों नेक्स्ट में अपना जो मोबाइल है उसको सेफ मोड पे रिबूट कीजिए। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के स्विच को दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। जैसे ओके करेगा दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट करने के बाद देखिए सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। अगर इससे फिक्स हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जो है दूसरे हेडफोन ट्राई करके देखना होगा, क्योंकि आपका जो हेडफोन है उसमें कुछ भी टूटा हुआ है, खराबी है तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो नेक्स्ट हेडफोन दूसरा ट्राई करके देखें, अगर उसमें भी सेम प्रॉब्लम है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को एक दफ़ा अपडेट करके देखना। ठीक है, मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करके देखना। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों सॉल्व हो जाना चाहिए प्रॉब्लम। अगर फिक्स हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो हार्डवेयरली इश्यू हो सकते हैं, क्योंकि हेडफोन का जो प्लग होते हैं वो दोस्तों हार्डवेयरली ख़राब हो जाते हैं कभी कभार। ठीक है, तो आपको वो किसी भी टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स कर लेना है, उसके बाद आपका Headphone Jack आसानी से काम कर जाएगा। तो ये था दोस्तों कुछ सॉल्यूशंस आपके headphone jack not connected problem के सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.
How to fix OnePlus Nord CE headphone jack not connected problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में headphone jack not connected problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप हेडफोन अपने मोबाइल पे प्लग कर रहे हैं और उसी के साथ आपका जो Headphone Jack है वो कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, तो दोस्तों कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है यही मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, आप दोस्तों अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, हेडफोन के जैक को दोबारा से प्लग करके देखिए। उसके बाद प्रॉब्लम सॉल्व होते तो ठीक है, अगर नहीं होते तो दोस्तों आप एक ईयरबड लेके अपना जो हेडफोन का प्लग होते हैं उसको थोड़ा सा साफ़ करके देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कई बार कचरे वगैरह चले जाने से इस तरीके का प्रॉब्लम भी हो जाते हैं। ठीक है, तो आप साफ़ करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर उससे भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों आप अपने मोबाइल के सिम कार्ड को आप इजेक्ट कीजिए। इजेक्ट करने के बाद अच्छे से प्लेस करके देखिए। ठीक है, तो उसके बाद दोस्तों अगर काम कर जाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते तो आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन जाना है। लेकिन दोस्तों ये सॉल्यूशन आपको क्यों करना है सिम कार्ड यहाँ पे इजेक्ट और इंसर्ट, क्योंकि दोस्तों कई बार अगर सिम मिसप्लेस होते हैं तो इस तरीके का मोबाइल मिसबिहेव करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना होगा नेक्स्ट में, आप दोस्तों नेक्स्ट में अपना जो मोबाइल है उसको सेफ मोड पर रिबूट कीजिए। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, पावर ऑफ के स्विच को दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। जैसे ओके करेगा दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट करने के बाद देखिए सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। अगर इससे फिक्स हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जो है दूसरे हेडफोन ट्राई करके देखना होगा, क्योंकि आपका जो हेडफोन है उसमें कुछ भी टूटा हुआ है, खराबी है तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो नेक्स्ट हेडफोन दूसरा ट्राई करके देखें, अगर उसमें भी सेम प्रॉब्लम है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को एक दफ़ा अपडेट करके देखना। ठीक है, मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करके देखना। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों सॉल्व हो जाना चाहिए प्रॉब्लम। अगर फिक्स हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो हार्डवेयरली इश्यू हो सकते हैं, क्योंकि हेडफोन का जो प्लग होते हैं वो दोस्तों हार्डवेयरली ख़राब हो जाते हैं कभी कभार। ठीक है, तो आपको वो किसी भी टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स कर लेना है, उसके बाद आपका Headphone Jack आसानी से काम कर जाएगा। तो ये था दोस्तों कुछ सॉल्यूशंस आपके headphone jack not connected problem के सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.